शिवरात्री का प्रसंग करता है अपने मन की अभिराशा रखकर तुम्हें जो चाहिए एक काली मिर्ची और तिली के काली तिली के साथ दाने एक काली मिर्ची और तिली के काली तिली के कितने दाने साथ दाने हतेली में रखकर अपनी कामना करकर मन से अपने मन के बात को कहकर संकर भगवान के शिविलिंग पर चड़ा दीजिए आपकी मनो कामना कहते हैं हर महीने शिवरात्री आती है इस शिवरात्री पर मुख्य शिवरात्री पर चड़ाओगे अगले महीने की जब शिवरात्री आगी तो आपकी मनो कामना पूरी हो जाएगी एक काली मिर्ची और सा तोड़ी आपके गर में तोड़ कर अपने घर का नामों गोत्र बोलकर उसको शंकर को समर्पित कर दीजिए, जिंदगी में कभी सास बहु का जगड़ा नहीं हो, शिव रात्री के दिन उसको समर्पित करीगा। गहंते तक धतूरा चड़े रेंदो और आप शिरी शिवाय नमस्तुभ्यम का जाब कर जिस संकर जी पर धतूरा चड़ा है उस मंदिर के बाहर बेट कौनसा मंतर जपना है शिरी शिवाय नमस्तुभ्यम फिर से बोलो शिरी शिवाय नमस्तुभ्यम धतूरा चड़ा कर शिरी नमस्तु विहम का इस्मर्ण करिए और जो दुकान नहीं चलती हो घर में लच्मी नहीं टिकती हो खेत में फसल अच्छी नहीं आती हो संपदा नहीं आ रही हो बस उस धतूरे को लाल वस्तर में बांद कर अपनी दुकान में अपने वेपार में अपने घर में रात को साड़े बारा बजे उठाकर लाओ चार बजे के पेले उसको अपनी दुकान वेपार वेशाय में उसको बांद दीजिए और अगर जो जमीन फसल सहीन दे रही हो वो जमीन में लेकर गाड़ दीजिए आपको जीवन में कभी तकलिफ नहीं भूगना पड़ेगी लच्छ में बढ़ती लो और साथ बेर को लेकर अपने उपर से घुमातर शिवरात्री की दोपहर के बारा बजे संकर भगवान के शिविलिंग पर ले जाकर उस बेर को चड़ा दीजिए आपका रोग आपकी बिमारी मात्र तीन महीने के अंदर समाप्त हो जाए शिवरात्री के दिन बेर चड़ को इफ तकलिफ रहती बेर से जुड़ी हूई कोई भी प्राब्लम आगर पेट से जुड़ा हुआ को भी रोग आपको लग गया और डॉक्टर की दवाई चल रही है अगर निने बेर बेर आगर आप रखा हुआ है वह बेर उस रोग वाले व्यक्ति को खिला दीजिय आदे घंटे के अंदर पेट का दर्द पेट की तकलिप पेट का केसा भी रोग होगा एक दम आराम लग जाएगा उस बेर में इतना प्रबलत आ करते हैं नहीं एक शंकरको जोकिंशिव्राक्त्री के दिन करने का होता है IT । जिसका वय पांग ना चले व्युसायना चल रहा है बहुत जाइधा कष्ट में जीवन निकल रहा हो और बहुत ही ज़्यादा तकलीफ हो रही हो तो धतूरे को हल्दी में डुगो कर चंकर भगवान को शिवरात्री के दिन रात को बारा वजे समर्पित करें उस धतूरे को वापिस उठा लाएं पांच-दस मिनिट के बार शिरी शिवाय नमस्तुभ्यम बोलकर लाल कपड़े में उसको बांध कर वेपार वली जगा में कहीं पर भी उसको बांध दिया जाए वेपार पीछे नहीं अटता वेपार अगरने भाव में बढ़ता चले जाता है महाराज उस धातूरे को केवल पंतु शिवराक्तरी के दिन राथ को बारा वजे ही किया जाए हल्दी में डुबोना पड़ता हुआ यही प्रमान एक्रम में ओर है महाराजी लिंग पुराण कती है मान लो किसी व्यक्ति को कोई भारी बिमारी हो गई बड़ा रोग हो गया और वो रोग डाक्टर कह रहा है कि यह ठीक नहीं होना है बहुत तकलीफ उसमें है और कश्ट ही कश्ट है ओठीक नहीं हो रहा दबाईयां दबाईयां लग रहे हैं यह गोलियां कखा रहे हैं तो महाराच उसका विवर्णन है साथ धतूरे कितने धतूरे लेना है साथ धतूरे कोई सिवी शिवरात्री कोई इसी भी शिवरात्री से मतलब महीने में एक बार शिवरात्री आती है प्रतेक महीने आती है किसी भी शिवरात्री के दिन साथ धतूरे लेकर एक धतूरे में मोली लच्छा नाड़ा लपेट कर चंद्र मोली भगवान का इस्तमर्ण करकर उस मोली को लपेट कर छे धातूरे में हल्दी लगा कर संकर भगवान की जलाधारी है जलाधारी में आपको पहले भी वर्णन किया है शंकर भगवान का ये शिवलिंग है ये जलाधारी है ये भगवान का जल निकलने का इस्तरोध, चरणारวिंद का भाव, शिवलिंग जहां रखा हुआ है, ये पारवती जी का हस्त कमल, जहां से जल नीचे गरता है, उसके सीधे भाग में श्री गणेजी माहरच का इस्थान है, उसके उल्टे भाग में श्री कार्तिके जी का इस स्थान बना होता है जो मोटशी कि लाईन है इसके। इसके उपर जो पानी भरा जाता है वह पानी जो बूंद बूं नीचे घरता है यह शंकर भगवान की पांच लड़कियों का स्थान है। भिशहरा, सामरीबारी, दोतली और देव, ये पाँच लड़कियों का स्थान, संकर भगवान का संकूर्ण परिवार, शिवलिंग के सामने से जहां से जल चालू होता है गिरने के लिए नीचे की और जब जल जाता है, उस इस्थान पर भगवान संकर के सारे गणों का स्थान फिर जब जल बहकर सामने की और जाता है, जितनी दूर तक जल जाता है, उतनी दूर तक भगवान संकर के उस जल भाग को गरण करने के लिए 33 कोटी देवताओं का स्थान है, इसलिए उस जल को हम लांगते नहीं है, तो जो बिमारी डाक्टर ने बता दी और बहुत बड़ महाराज निवेदा ने साथ धातूर, एक धातूर पर मोली लपेट कर वो शंकर जी के शिपलिंग के ऊपर चड़ाना, छे धतूरे उसमें से एक धतूरा भगवान श्री गनेत जी का इस्थान, दूसरा धतूरा श्री कार्थी के जी का इस्थान, तीसरा धतूरा अशक सुंदरी का इस्थान. मारत चंकर भगवान की जगदंबा जी की हस्त कमल के ऊपर एक धतूरा एक धतूरा जहां से जल नीचे की और बेकर जा रहा हो पानी जिस जगा से नीचे गिर रहा हो बिल्कुल वही पर एक धतूरा चड़ा देगा उस धतूरे को चड़ाने के बाब वह धतूरा वापिस लेकर आना है अब धूतेश्वर महादेव का नाम लेकर या चंपेश्वर महादेव का नाम लेकर उसदूरे को जो बिमार व्यक्ती है उसका सिस्पर्श करा कर बेल पत्री के पेड़ के नीचे पटगवा देना है भारत, धीरे-धीरे रोग में आराम मिलना प्रारम हो जाता है ओशदियां धीरे-धीरे समाप्त हो जाती है और व्यक्ति स्वस्थ हो जाता है ये केवल शिवरात्री के दिनी होता बारो महीने शिवरात्री आती है किसी भी शिवरात्री को कर सकते हैं किसी भी शिवरात्री